आप कुछ करना चाहते हैं और हो कुछ अलग ही जाता है मतलब आप कुछ और करने की सोच रहे होते हैं और आपकी किस्मत आपको कहीं और ले जाने की प्लाइनिंग कर रही होती है जहां कुछ ऐसा ही हुआ इस समय दिल्ली पुलिस में कॉंस्टेबल के पद पर तैनात रजत राथोड के साथ उनके मन में अगर कुछ था तो वहाँ था सिंगर बन कर उभरना और इसी रहाप पर उन्होंने चलना भी शुरू कर दिया था लेकिन एक दिन उनकी लाइफ में ऐसा मूडाया जिसने उनके सपने पर ब्रेक सा लगा दिया रजत राथोड के पिता जो के दिल्ली पुलिस में ही बतौर कॉंस्टेबल तैनात थे वहाँ अचानक 2015 में गुजर गए इस वक्त रजत को खुद को और परिवार को संभालना था रजत की उम्र इस समय महज 17 साल थी वही पिता के गुजरने के बाद घरवाले रजत से संगिंग को परे रखकर पिता की जगह ड्यूटी जोइन करने को बोला लेकिन रजत अभी 18 साल के नहीं हुए थे फिलाल एक साल बीत जाने के बाद जैसे ही रजत 18 की हुए उन्होंने मा की कहने पर पिताजी की पोस्ट को पाने के जो नियम थे उन्हां फॉलो करते हुए दिल्ली पुलिस में कॉंस्टेबल की नोकरी जॉइन की वही रजत पुलिस में भरती जरूर हो गए लेकिन कहीं न कहीं उनके मन में गाना गाने की ललक उचल रही थी जिसे राथोर ने मरने नहीं दिया उन्होंने यहां तई किया कि वहां अपनी ड्यूटी तो करमठता के साथ निभाएंगे ही साथ ही अपने अंदर गाना गाने की कला को भी बरकरा रखेंगे जहां कॉंस्टेबल रजत राथोर ने ड्यूटी के साथ साइड में गाना गाना भी शुरू कर दिया रजत अब कॉंस्टेबल की ड्यूटी करने के साथ साथ गाने भी गाते हैं और उसे यूट्यूब और सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लैटफॉर्म पर अप्लोड करते हैं हाल ही में उनकी द्वारा कोरोना वारियर्स के लिए गाया गया गाना तेरी मिट्टी जोगी सिंगर भी प्राग का गया हुआ है बहुत वाइरल हो रहा है लोग उनके गाने को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर रहे है यहाँ तक कि खिलाड़ी कुमार यानी अक्षे कुमार ने भी रज़त राथ होड़ की इसके लिए जम कर तारीफ की है हाई रज़त दिर अक्षे यार क्या कमाल का गाते हो तुम बहुत प्यार गाना गाया तेरी मिटी मज़ा आगया सुनकर यह वैसे गाना है भी इतना प्यारा कि आंखों में से आंसू निकलाते हैं और उपर से तेरी आवाज भी उसमें इतना दर्द है ब्यूर्फ हो लिया And I can see that you are a uniform man Am I right? Lots of good wishes and respect for the work that you're doing Keep doing good and keep up your talent Well done